Hello everyone, welcome to my channel. तो चलिए गाइस देख लेते हैं आपके पर्सन की करंट फीलिंग। इस वक्त आपके पर्सन आपके बारे में क्या सोच रहे हैं देख लेते हैं। ऑल साइंस के लिए रीडिंग है गाइस, मैरिड अनमैरिड कोई भी देख सकते हैं, मेल फीमेल कोई भी देख सकते हैं। timeless रीडिंग होने वाली है, जनरल और कलेक्टिव रीडिंग है, जितनी रेजोनेट करे उतनी रखिएगा। तो चलिए अपने पर्सन पर फोकस कीजिए। तो ऐसा है गाइस कि जिस भी सिचुएशन में आपके पर्सन है वो स्टक हैं और अभी ऐसा है कि कुछ दिनों से बहुत ज़्यादा सैड भी हैं, आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, ऐसा भी है। और आपके पर्सन को ये लगता है गाइस कि बस वो अब पछताने के अलावा कुछ नहीं कर सकते, जहाँ वो फंस चुके हैं वहाँ से निकलना अब आसान नहीं है और सिर्फ और सिर्फ उनको वही सब अब झेलना पड़ेगा, अब उनकी लाइफ अच्छी नहीं हो सकती, ऐसा उनको लगता है। और आपके पर्सन को बहुत ज़्यादा अकेलापन भी महसूस हो रहा है। उनको ये लगता है कि जो चीज़ उनके लिए सबसे ख़ास है, जिस चीज़ से वो बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, उस तक अब वो नहीं जा सकते, उसको अब वो हासिल नहीं कर सकते। उस थर्ड पार्टी की वजह से आपके पर्सन ने आपको अकेला किया, आपको तन्हा किया, आपका दिल दुखाया और ऐसा था कि इस इंसान को बिल्कुल भी ये नहीं लगा कि ये आपसे अलग तो हो रहे हैं लेकिन आप पर क्या बीतेगी, इससे उनको मतलब नहीं था। उस समय ऐसा था कि उनको बस थर्ड पार्टी का साथ देना है और कोई मतलब नहीं है किसी से, थर्ड पार्टी उनकी लाइफ में रहे, बस सब कुछ सही चलेगा। ये सोचकर इस इंसान ने आपको बहुत ज़्यादा दुखी किया, बहुत ज़्यादा इनकी वजह से परेशान रहे हैं, डिप्रेस्ड रहे हैं। लेकिन उस इंसान ने आपकी तरफ मुड़कर देखा ही नहीं, वो अपनी दुनिया में ही मस्त थे, थर्ड पार्टी के साथ ही वो मस्त थे। और आपने खुद को कैसे संभाला है ये आप ही जानते हैं। आपका दुख कोई समझ ही नहीं सकता जो आपने झेला है। और कुछ लोगों के साथ तो अभी ऐसा चल रहा है कि अभी आपके पर्सन ऐसा सब कर रहे हैं आपके साथ और आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, आप खुद को समझा नहीं पा रहे, खुद को संभाल नहीं पा रहे, क्या करें आपको समझ नहीं आता, क्योंकि ये इंसान ऐसे हैं कि अचानक ही बदल गए। और कुछ ने तो ये सब झेल लिया, वो तो बड़ी मुश्किल से इन सब से बाहर निकल पाए हैं और अब ऐसा है कि खुद को संभाल लिया इन्होंने और अपने आप को अब खुश रखने की कोशिश कर रहे हैं। बहुत मुश्किल से आपने अपने आप को समझाया कि उस इंसान के बिना अब रहना पड़ेगा, जो इंसान सही नहीं है उसको जाने देना चाहिए। तो ऐसा है कि आप पर क्या बीती वो तो आप ही जानते हैं, उस इंसान को तो तब आपसे कोई मतलब नहीं था। आप समझाने की कोशिश कर रहे थे उनको, लेकिन उनको समझना ही नहीं था। उन्होंने तो मन बना लिया था कि बस आपका साथ अब नहीं देना, अब सिर्फ और सिर्फ थर्ड पार्टी का ही साथ देना है जो कि उनके लिए सही रहेगा। अगर ये single हैं फिर भी इन्होंने यही किया कि इनको ये समझ में आता था कि इनको इनके परिवार के हिसाब से चलना है। इनकी फैमिली हो सकता है आपके लिए नहीं मान रही थी, आप दोनों का कास्ट इशू वगैरह हो सकता है, जिसकी वजह से इनको यही लगता था कि नहीं, अपने परिवार के हिसाब से ये चलेंगे और इनको आपके साथ अब आगे नहीं बढ़ना। और हो सकता है इन्होंने यही आपको भी समझाने की कोशिश की हो, जब आप इन इनसे आपने कहा होगा इस रिश्ते के बारे में कि आगे क्या करना है, कोई प्लान है भी या नहीं, तो इन्होंने भी आपको यही समझाया होगा कि ये आगे कुछ भी नहीं सोच सकते क्योंकि इनकी फैमिली नहीं मानेगी, ये किसी और के साथ मैरिड है तो उनका बहाना बनाया है। तो ये ऐसे हैं कि बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल इंसान ये हैं और आप हैं इमोशनल। तो इस वजह से ऐसा हुआ कि इन्होंने आपको ही समझाना शुरू कर दिया होगा क्योंकि आप समझ जाएंगे तो अच्छा रहेगा, ये ऐसा इन्होंने किया होगा। और इनके दिमाग में यही था कि कुछ भी नहीं हो सकता आगे, तो इसलिए अलग हो जाना सही है, और ये वही किए भी हैं। और ऐसा है गाइस कि ये इंसान थर्ड पार्टी की तरफ बढ़े तो फिजिकल अट्रैक्शन हो सकता है। अगर थर्ड पार्टी इनके रोमांटिक पार्टनर हैं तो यहाँ पर हो सकता है कि फिजिकल अट्रैक्शन की वजह से उनकी तरफ बढ़े थे, और नहीं तो फिर ऐसा है कि थर्ड पार्टी ने पैसों से इनकी हेल्प की है, जिसकी वजह से ये इंसान उनकी तरफ बढ़े, क्योंकि बिना फ़ायदे के ये इंसान कहीं भी जाने वाला नहीं है। अगर ये आपके आपके साथ भी थे तो कोई ना कोई फ़ायदा इनको आपसे था। और देखिए अगर ये थर्ड पार्टी की तरफ बढ़े तो वहाँ भी फ़ायदा देखकर ही ये गए हैं, और आज भी ये ऐसे ही हैं, अपना फ़ायदा देखते हैं। तो थर्ड पार्टी से कोई ना कोई फ़ायदा था, इसकी वजह से वो उनकी तरफ बढ़ गए। और आपके साथ खुश रहते हुए भी ये इंसान ने थर्ड पार्टी को चुना, क्योंकि इनको यही लगता था कि इनकी लाइफ और अच्छी हो जाएगी। आपके साथ जो नहीं हो सकता वो थर्ड पार्टी के साथ हो सकता है, थर्ड पार्टी के साथ उनका फ्यूचर अच्छा हो जाएगा। ये सब बातें इनके दिमाग में चलती रहीं, जिसकी वजह से इन्होंने आपका साथ छोड़कर उस थर्ड पार्टी का साथ दिया। और ये थर्ड पार्टी इनकी तरफ आई है गाइस, तो इनके दिमाग में ये बात थी कि इनको आपसे अच्छा इंसान मिल सकता है, तो क्यों वो आप ही का साथ दें, किसी और को भी तो चुन सकते हैं, इससे उनकी लाइफ अच्छी हो जाएगी। तो ये सारी बातें ये सोचते रहे और इनको यही लगा कि थर्ड पार्टी ज़्यादा बेहतर है आपसे। और कुछ ये पर्सन ऐसे हैं गाइस जो आपको प्रोटेक्ट कर रहे थे, उनको लगता था कि अगर वो आपके साथ रिश्ते में रहते हैं तो परेशानी में तो वो आएंगे ही और आप भी आ जाओगे। इस वजह से वो आपको बचाने के लिए भी आपसे दूर भाग रहे थे। उनको लगा कि आपसे अलग हो जाना ही सही है। हो सकता है यहाँ पर ऐसा है कि वही है बात है कि फैमिली नहीं मान रही थी, और अगर यहाँ पर वो किसी और के साथ मैरिड है तो भी परेशानी थी, तो उनको यही लगता था कि वो तो परेशानी में आएंगे ही अगर आप दोनों के बारे में किसी को पता चलता है, और आप भी परेशान हो जाएंगे इस वजह से, तो आपसे अलग हो जाना ही सही है। ये आपको बचाने के चक्कर में भी वो अलग हुए हैं, कुछ के पर्सन ने ऐसा भी किया है। और अब ऐसा है गाइस कि आपके पर्सन हिम्मत जुटा रहे हैं आपकी तरफ बढ़ने के लिए, क्योंकि ये समझ चुके हैं कि अब आप आसानी से मानने वाले नहीं हो, इतना ज़्यादा इन्होंने आपको हर्ट कर दिया है, तो ये आपकी तरफ बढ़ेंगे तो इनको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, ये बात ये अच्छी तरह से जानते हैं।
और अगर ये किसी थर्ड पार्टी में नहीं है तो इनके सोचने का तरीका ऐसा है जिसमें ये बहुत ज़्यादा सोच विचार कर रहे हैं और इनको यही लगता है कि ये अभी कोई भी एक्शन आपके लिए नहीं ले सकते, ये आपकी तरफ अभी नहीं बढ़ सकते, ये अभी सही नहीं है, ऐसा इनको लगता है। लेकिन ऐसा कुछ है नहीं। ये आप जो चाहते हैं वो ये आपको प्रोवाइड कर सकते हैं। ये आप जो चाहते हैं कमिटमेंट, आप जो चाहते हैं कि ये आपके लिए कोई एक्शन तो लें, तो ये कर सकते हैं। लेकिन वही बात है ना, ये ज़्यादा सोचते हैं और जब सोचते हैं तो फिर मामला वहीं पर बिगड़ जाता है। ये अगर सोचने के बजाय एक्शन लें तो सब कुछ सही हो सकता है, ये रिश्ता पहले की तरह हो सकता है। पर ये इंसान ऐसे हैं कि इधर उधर की बातें सोचकर खुद ही अपना दिमाग ख़राब कर रहे हैं और खुद ही उन सब में उलझे हुए हैं। और जो आपके पर्सन है गाइस, वो कंपेयर करते हुए दिखाई देते हैं। अगर वो थर्ड पार्टी के साथ हैं तो उनसे वो आपको कंपेयर करते हैं कि आपका प्यार क्या था और उनका प्यार क्या है, आपने उनके लिए क्या कुछ किया और थर्ड पार्टी उनके लिए क्या करती है, तो वो कंपेयर करते हुए यहाँ पर नज़र आते हैं। तो यहाँ पर ऐसा है गाइस कि आपके पर्सन आपकी तरफ बढ़ते हुए दिखाई तो देते हैं, लेकिन समय ले रहे हैं। जल्दी ही आपकी तरफ आ जाएंगे ऐसा भी नहीं है, ये भी और समय लेंगे, तो आप इंतज़ार कर सकते हैं तो कीजिए, और नहीं तो आप अपनी लाइफ में आगे भी बढ़ सकते हैं। तो आप पॉजिटिव रहिए, अपने पैशन को फॉलो कीजिए, अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ते रहिए और ख़ुद भी खुश रहिए, औरों को भी खुश रखिए। तो यही रीडिंग है आज की। video पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा। Okay, bye bye, take care, love you.